जय माता रानी दोस्तों, मैं नीता आपके अपने चैनल neeta Vikram में आपका स्वागत करती हूँ। माँ जगदम्बा के नाम का जयकारा लगाएं। कमेंट सेक्शन में जय माता रानी, ओम नमो भगवते वासुदेवाय अवश्य लिखिए। आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी करने श्री हरि विष्णु माँ लक्ष्मी आए हैं। आज एकादशी के दिन पे दिए का एक विशेष उपाय करें। इस उपाय के करने से नवग्रह की शांति होती है, सुख सौभाग्य बढ़ता है, धन की कमी दूर होती है और आपकी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। श्री हरि विष्णु की प्रिय तिथि एकादशी की तिथि है। आज है उत्पन्ना एकादशी, 11 दिसंबर 2020 की तारीख है। आज के दिन एकादशी देवी का प्रादुर्भाव हुआ था, इसलिए एकादशी मैया के नाम का जयकारा भी लगाएं और कमेंट सेक्शन में जय माता रानी लिखें। दोस्तों, यदि अभी तक आपने neeta Vikram चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए और बाजू में बनी हुई घंटी के आइकन को प्रेस करिए। इससे आपको व्रत पूजा पाठ संबंधी सभी जानकारी निःशुल्क प्राप्त होंगी। आज का वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करिए और परिवार मित्रों के साथ अधिक से अधिक शेयर करिए। एकादशी का व्रत 3 दिवसीय व्रत होता है। मैंने आपको कल भी बताया था कि दशमी की तिथि से यह व्रत प्रारंभ हो जाता है। दशमी में रात्रि का भोजन नहीं करते, एकादशी तिथि पे सुबह के समय जल्दी उठ के पूजा पाठ करते हैं। वैसे तो दोस्तों पूरे वर्ष भर में कुल मिला के 24 एकादशी के व्रत रखे जाते हैं, परंतु जब भी अधिक मास होता है तब कुल 26 एकादशी के व्रत होते हैं। हर माह में 2 एकादशी होती हैं, एक कृष्ण पक्ष की एकादशी और दूसरी शुक्ल पक्ष की एकादशी। एकादशी की तिथि द्वादशी युक्त हो तो व्रत रखना सर्वोत्तम होता है। यह एकादशी सुखदाई मोक्षदायिनी एकादशी होती है। श्री हरि विष्णु की कृपा प्राप्त करने की विधि बहुत ही सरल है। एकादशी के व्रत में सुबह के समय आप स्नान इत्यादि करके निवृत्त हों। इस दिन पे विष्णु भगवान माँ लक्ष्मी का पूजन करें। विष्णु भगवान को हल्दी केसर का तिलक लगा के काले तिल चढ़ाने चाहिए। केले का अथवा किसी पीले रंग की मिठाई का भोग लगाएं। याद रखें, तुलसी दल ज़रूर रखें। तुलसी दल के अभाव में विष्णु भगवान भोग ग्रहण नहीं करते, क्योंकि तुलसी जी श्री हरि विष्णु की प्रिया हैं, इसलिए तुलसी जी ज़रूर रखें और विष्णु भगवान का आप पूजन अर्चन करें। एकादशी व्रत की कथा सुनें और वहाँ पे हो सके तो थोड़ा सा गुड़ का प्रसाद भी ज़रूर रखें। एकादशी के व्रत में विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना, गीता के अध्यायों का पाठ करना सर्वोत्तम होता है। एकादशी का व्रत जिस दिन आप रख रहे हैं उस दिन आप दिए का विशेष उपाय ज़रूर करें।
शाम के समय आप अपने घर के बाहर जहां आपने तुलसी जी रखी हैं, क्यारी में जाके दिया जरूर लगाएं। एकादशी के दिन पे शाम में ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जाप करते हुए तुलसी जी के पास दिया लगाने से आपके घर की नकारात्मकता दूर होती है और आपके जीवन में चल रहे अशुभ ग्रहों का प्रभाव भी कम होता है। यदि आप बहुत ज़्यादा कष्ट अथवा परेशानी से इस समय पे जूझ रहे हैं तो आप एक दिया बनाएं, उसमें नौ बाती लगाएं। एक ही दिए में आप नौ बाती लगा लें। ये नौ बातियाँ आपके जीवन में जो नवग्रह आपको परिणाम देते हैं, जैसे कि सूर्य, चंद्र, बुध, मंगल, बृहस्पति, शनि, राहु, केतु इत्यादि, यह सभी जो ग्रह हैं जो आपको किसी न किसी प्रकार से परेशान कर रहे हैं या अच्छे परिणाम नहीं दे रहे हैं, इन ग्रहों की शांति हो जाएगी। आप दिए के अंदर शुद्ध देसी घी भी डाल सकते हैं। इसके अभाव में आप तेल का दिया भी बना सकते हैं। अब कई लोग पूछेंगे अलग-अलग नौ दिए बनाने हैं या एक ही दिए में नौ बाती लगा देनी है, जैसा आपसे संभव हो। यदि आप अलग-अलग नौ दिए नहीं बना सकते तो एक ही दिए में नौ बाती लगा दें और माता रानी का और श्री हरि विष्णु भगवान का इससे आप पूजन करें। आप दिए में एक छोटी सी लौंग डाल दीजिए। ध्यान रहे लौंग साबुत होनी चाहिए, लौंग के ऊपर का फूल लगा हुआ होना चाहिए। इस दिए को आप ज़रूर जला दें। इस दिए के जलाने से आपके घर में लक्ष्मी जी का वास होता है। शाम के समय जब आप दीपक जलाते हैं तो सभी भगवानों को याद करके इस दीपक को आप प्रज्वलित करें। इसके प्रज्वलित करने मात्र से आपके जन्म जन्मांतर के पापों का नाश होगा और पुण्य फल की प्राप्ति आपको ज़रूर होगी। एकादशी के दिन में जब आप व्रत करते हैं तो रात्रि जागरण का विशेष महत्व होता है। रात्रि में आप जागरण करें, श्री हरि विष्णु का नाम लें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का आप रात्रि के समय जाप कर सकते हैं। जो लोग इस मंत्र का जाप नहीं करते हैं वह ओम नमो नारायणाय इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। यह दोनों ही मंत्र अपने आप में सिद्ध हैं और विष्णु की कृपा प्राप्ति कराते हैं। इस उपाय को करने से और रात्रि में जागरण करने से आपको आपके व्रत का पुण्यफल प्राप्त होता है। परंतु एकादशी का व्रत कभी भी दान के बगैर पूर्ण नहीं होता। तो आप अगले दिन सुबह ब्राह्मण को भोजन कराएं। जिन लोगों से भोजन कराना संभव नहीं है वह सुबह के समय सबसे पहले ब्राह्मण देव को दान दें। जो आपने भगवान को प्रसाद चढ़ाया है, आपके प्रसाद का कुछ भाग और साथ ही साथ जो हम घर में खाना बनाने के लिए वस्तुओं का प्रयोग करते हैं, जैसे कि आटा, आलू, नमक, घी, इसी तरह की सभी वस्तुओं का जो कि ब्राह्मण देवता अपने घर में एक समय का भोजन बना लें, इतना सामान ज़रूर दान दें। और आप अपने तरफ से अच्छे कर्मों को करते हुए एकादशी का व्रत करिए। पुण्य फल की प्राप्ति से जन्म जन्मांतर के पाप का नाश होगा। अब मैं आपको पौराणिक कथा सुनाती हूँ। इस कथा को हाथ में थोड़े से काले तिल लेके और पीले रंग का पुष्प लेके श्री हरि विष्णु का स्मरण करते हुए सुने। यदि ये संभव नहीं है तो केवल विष्णु भगवान का स्मरण करते हुए इस कथा को सुन लें, आपको पुण्य फल की प्राप्ति अवश्य होगी। सतयुग में मुर नाम का एक दैत्य था। वह अत्यंत बलवान और भयानक था। उस प्रचंड दैत्य ने इंद्र, आदित्य, वसु, वायु, अग्नि आदि सभी देवताओं को पराजित करके भगा दिया। तब इंद्र आदि देवताओं ने शिवजी से अपने दुख को कहा, बोलने लगे, हे कैलाशपति, मुर दैत्य से भयभीत होकर हम सभी देवता मृत्यु लोक में विचरण कर रहे हैं, कृपा करके हमारे इस दुख का उपाय बताइए। अब शिवजी कहने लगे, हे देवेंद्र, तीनों लोकों के स्वामी, भक्तों के दुखों का नाश करने वाले भगवान विष्णु की शरण में चले जाओ, वही तुम्हारे दुखों को दूर कर सकते हैं। शिवजी के ऐसे वचन सुनकर इंद्र आदि सभी देवता क्षीर सागर में पहुंच गए। वहां भगवान को शयन करते हुए देख के इंद्र आदि सभी देवता हाथ जोड़कर उनकी स्तुति करने लगे। हे देवताओं द्वारा स्तुति करने पर योग्य प्रभु, आपको बारंबार नमस्कार है। देवताओं की रक्षा करने वाले मधुसूदन, आपको नमस्कार है। आप हमारी रक्षा करें। दैत्यों से भयभीत होकर हम सब देवता आपकी शरण में आए हैं। इस प्रकार संसार के कर्ता, माता पिता, उत्पत्ति तथा पालन करता और संहार करने वाले, सबको शांति प्रदान करने वाले हैं। आकाश और पाताल भी आप ही हैं। तीनों लोकों को उत्पन्न करने वाले हैं। ब्रह्म, सूर्य, चंद्र, अग्नि, सामग्री, होम, आहुति, मंत्र, तंत्र, जप, यजमान, यज्ञ कर्म करता, भोक्ता भी आप ही हैं। इस पूरे संसार में हे भगवान आप ही विद्यमान हैं। दैत्यों ने हमको जीतकर स्वर्ग से निकाल दिया है। आप उन दैत्यों से हम सबकी रक्षा करें। इस प्रकार वह भगवान विष्णु की वंदना करने लगे। देवताओं के ऐसे करुणामय वचनों को सुनकर भगवान विष्णु कहने लगे, हे देवताओं, ऐसा मायावी दैत्य कौन है जिसने सब देवताओं को जीत लिया है? उसका नाम क्या है? उसमें कितना बल है? किसके आश्रय है? उसका स्थान कहाँ है? यह सब आप मुझे बताइए। भगवान के वचन सुनकर इंद्र बोले, भगवान, प्राचीन समय में चंद्रावती नगरी में नाड़ी जंग नाम का एक राक्षस था। उसी के महापराक्रमी और लोक विख्यात मुर नामक पुत्र ने सब देवताओं को स्वर्ग से निकालकर वहां अपना अधिकार कर लिया है। वह सूर्य बन के स्वयं ही प्रकाश करता है, वह स्वयं मेघ बन के जल की वर्षा करता है। अतः आप उस दुष्ट को मारकर देवताओं को निर्भय बनाइए। इंद्र के ऐसे वचन सुनकर भगवान कहने लगे, हे देवताओं, मैं शीघ्र ही तुम्हारे शत्रु का संहार करूंगा। तुम चंद्रावती नगरी में जाओ। इतना कह के भगवान ने सब देवताओं के सहित चंद्रावती नगरी की ओर प्रस्थान किया। उस समय दैत्यपति मूर दैत्य सेना सहित युद्ध भूमि में गरज रहा था। युद्ध होने पर असंख्य दानवों अनेक अस्त्र शस्त्रों को धारण कर देवताओं से युद्ध करने लगे, परंतु देवता इतने डर गए कि वह चारों दिशाओं में भागने लगे। जब स्वयं भगवान रणभूमि में आए तो दैत्य उनको देखकर भी अनेक प्रकार के अस्त्र शस्त्र और आयुध लेकर दौड़ पड़े। भगवान उनको आता देखकर चक्र और अपने दिव्य बाणों से उन पर प्रहार करने लगे। अनेक दैत्य उनके हाथों से मारे गए, केवल एक मुर ही जीवित रह गया। वह अविचल भाव से भगवान के साथ युद्ध करता रहा। भगवान ने भी तीक्ष्ण बाण उसके शरीर पर मारा, पर वह सब पुष्प के समान प्रतीत होते थे। शास्त्र शस्त्रों के प्रहार से उसके शरीर में कुछ भी असर नहीं हुआ। इस तरह से युद्ध चलता रहा। अब वे आपस में मल्ल युद्ध करने लगे और दस हजार वर्ष तक ये मल्ल युद्ध होता रहा, परंतु वह दैत्य भगवान से पराजित न हुआ। तब भगवान विष्णु युद्ध से थककर बद्रिका आश्रम को चले गए। वहां पर हेमावती नाम की सुंदर गुफा थी, उसमें विश्राम करने के लिए उसके अंदर प्रवेश कर गए। यह गुफा बारह योजन लंबी थी, उसका एक ही द्वार था। विष्णु भगवान वहां जाकर सो गए। वह दैत्य उनको सोया हुआ देखकर मारने के लिए उद्धत हुआ। वह अभी मारने का प्रयत्न कर ही रहा था कि उसके शरीर से एक अत्यंत प्रभावशाली सुंदर कन्या अस्त्र शस्त्र धारण किए हुए उत्पन्न हो गई। दैत्य के सामने आकर युद्ध करने लगी। वह दैत्य उस बलवान कन्या को देख के आश्चर्यचकित होके उसके साथ युद्ध करने लगा। उस महादेवी ने उस बलवान दैत्य के रथ को चूर चूर कर दिया और उसके अस्त्र शस्त्र को भी टुकड़े टुकड़े कर दिया। अब दैत्य महान क्रोध में मल्ल युद्ध करने लगा, परंतु देवी ने उसको धक्का मारकर मूर्छित कर दिया। वह दैत्य मूर्छा से जागा तो उस देवी ने उसके सिर को काट डाला। इस प्रकार वह दैत्य तो पृथ्वी पर गिरकर मृत्यु को प्राप्त हो गया और बाकी दैत्य भी वहां से डरकर पाताल लोक में भाग गए। जब भगवान विष्णु की निद्रा टूटी, उन्होंने मुर दैत्य का कटा हुआ सर देखा, दोनों हाथ जोड़कर खड़ी हुई एक कन्या को देखा।
तब भगवान उस कन्या से पूछने लगे, हे देवी, जिस दैत्य से पूरे इंद्र आदि देवता भयभीत होकर स्वर्ग से भाग गए, उसको किसने मारा है? वह कन्या कहने लगी, भगवान, जब आप निद्रा में थे तो इस दैत्य को आपको मारने के लिए आया। मैं योग माया हूँ, मैं आपके शरीर से उत्पन्न हुई हूँ, मैंने ही इस दैत्य को मार के गिराया है। यह सुनकर भगवान कहने लगे, हे देवी, तुमने देवताओं के भय को दूर करके बहुत बड़ा कार्य किया है, अतः तुम अपनी इच्छा अनुसार वर मांगो। तब वह देवी बोली, भगवान, यदि आप मुझ पे प्रसन्न हैं और मुझे वरदान देना चाहते हैं तो यह वरदान दीजिए, जो कोई भी मेरा व्रत रखे उसे मोक्ष की प्राप्ति हो। जो इस व्रत का पुण्य फल हो वह आधा रात्रि का भोजन करने वाले को मिलेगा। एक बार भोजन करने से उसे आधा फल ही प्राप्त होगा। जो मनुष्य भक्तिपूर्वक मेरे व्रत में एक बार भी भोजन न करे उसको धर्म, धन और मुक्ति की प्राप्ति होगी। कन्या के ऐसे वचनों को सुनकर भगवान ने तथास्तु बोला, हे कल्याणी, ऐसा ही होगा। मेरे और तुम तुम में श्रद्धा रखने वाले संसार में प्रसिद्ध समृद्धि पाएंगे। वे अंत तक मोक्ष की प्राप्ति को करेंगे और मेरे लोक को जाएंगे। क्योंकि आज मार्गशीर्ष एकादशी को उत्पन्न हुई हो, अतः तुम्हारा नाम उत्पन्ना एकादशी होगा। तुम्हारे व्रत के फल से सब तीर्थों का फल कई गुना अधिक होगा। ऐसा कहकर भगवान वहां अंतर्ध्यान हो गए। जब श्री कृष्ण ने आगे कहा, युधिष्ठिर, सब तीर्थों के फल से एकादशी व्रत के फल को श्रेष्ठ बताया गया है। एकादशी के व्रत करने से सभी शत्रु भाग जाते हैं, अंत में हम मोक्ष को प्राप्त होते हैं। यह मैंने तुम्हें एकादशी की उत्पत्ति का सब वृत्तांत बताया है। एकादशी पापों का नाश करने वाली, सिद्धि प्राप्त कराने वाली है। उत्तम पुरुषों को दोनों पक्ष की एकादशी के सभी व्रत करने चाहिए। जो मनुष्य इस एकादशी के महात्म्य को पढ़ता अथवा सुनता है, उन सभी को अश्वमेध यज्ञ के फल की प्राप्ति होती है। यह करोड़ गुना फल प्राप्त होता है और विष्णु लोक में वास भी मिलता है। वहाँ भी आपका पूजन किया जाता है। जो मनुष्य एकादशी महात्म्य के चौथे भाग को पढ़ता है वह ब्रह्म हत्या इस प्रकार के अनेक पापों को नष्ट कर लेता है और विष्णु धर्म के बराबर कोई दूसरा धर्म नहीं है और एकादशी के समान कोई दूसरा व्रत नहीं है। हे श्री हरि विष्णु, हे माँ लक्ष्मी, हम सभी के ऊपर अपनी दया दृष्टि बनाएं, जन्म जन्मांतर के पापों का नाश हो और सुख सौभाग्य की प्राप्ति हो।
आप सभी इसी प्रकार इस कथा को सुनें और दूसरे लोगों को भी ये वीडियो फॉरवर्ड करें, जिससे कि सभी को एकादशी व्रत की पुण्य कथा सुनने का पुण्य फल प्राप्त हो। जो लोग एकादशी व्रत रख रहे हैं वह इस दिन पे गुड़ का, बादाम का, कूटू के आटे, दूध, मेवा, फल इत्यादि का सेवन करके व्रत को रखें और विष्णु के विष्णु भगवान के नाम का निरंतर जप करते रहें। जय बोलिए श्री हरि विष्णु भगवान की जय, माँ लक्ष्मी की जय, एकादशी मैया की जय, जय बोलिए उत्पन्ना एकादशी की जय। इस व्रत की कथा को आप सुनिए, जिससे कि जीवन में आपका उद्धार होगा। जय श्री हरि विष्णु, जय माता रानी।